हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आज की वीडियो में। आज की वीडियो में बात करेंगे आपके संस्कृत शिक्षण शास्त्र के बारे में। यानी कि काफ़ी बच्चे बार बार मुझे कह रहे थे कि सर संस्कृत की Pedagogy करवा दीजिए, तो ये आज हमारी संस्कृत की Pedagogy की पहली क्लास है जिसमें हम इंपॉर्टेंट सिलेबस के बारे में बात करेंगे और उससे रिलेटेड आपका जो पहला टॉपिक होगा वो भी मैं आपको समझाने की आज कोशिश करूँगा। ओके, तो इस वीडियो को आप एंड तक देखते रहेगा, आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दीपक, आप देख रहे हो DK Gupta online videos for government exam. चलिए शुरू करते हैं। तो ये रहा आपके सामने संस्कृत शिक्षा शास्त्र, यानी कि संस्कृत शिक्षण की जो शिक्षा शास्त्र होती है, Pedagogy होती है, उसका ये आपका सामने सिलेबस है। और ध्यान रखिएगा, ये जो संस्कृत करा रहा हूँ ये आपके किसी भी संस्कृत लैंग्वेज के रिलेटेड, चाहे वो एमपी टेट हो, सुपर टेट हो, या फिर आपका जो अलग अलग टेट होते हैं वहाँ पर आपके sanskrit pedagogy से जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो इसी सिलेबस के अकॉर्डिंग पूछे जाते हैं। ओके, तो चलिए आज का अपना जो संस्कृत शिक्षण शास्त्र है उसका आपका सिलेबस क्या है पहले उसको डिस्कस कर लेते हैं। तो मेनली आपके तीन पॉइंट में बांटा गया है, ध्यान रखिएगा। ये पंद्रह नंबर की पूछी जाती है, पंद्रह नंबर की ग्रामर और पंद्रह नंबर की शिक्षा शास्त्र पूछी जाती है। ओके, तो अब पंद्रह नंबर की हम Pedagogy की तैयारी कर रहे हैं, जो कि तीन इंपॉर्टेंट पॉइंट्स यानी कि बिंदुओं के अंदर आपका पूरा संस्कृत का Pedagogy समाप्त हो जाता है आपके सीटेट के सिलेबस के अकॉर्डिंग या किसी भी टेट के सिलेबस के अकॉर्डिंग। जिसमें आपका पहला मोस्ट इंपॉर्टेंट बिंदु में जो आता है वो आता है संस्कृत भाषा शिक्षण विधय। और ध्यान रखिएगा, जो भी मैं आपको ये पढ़ा रहा हूँ ना, ये संस्कृत लैंग्वेज में है, तो थोड़ा सा प्रोनाउंस करने में आप मेरा कोई गलती हो जाए तो उसके लिए माफ़ी चाहता हूं, क्योंकि संस्कृत मुझे इतनी अच्छी तरीके से आती नहीं है। बच्चों ने मुझे बोला तो बच्चों के सामने मैं आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूं संस्कृत। ध्यान रखिएगा, भले मुझे थोड़ा सा पढ़ने में दिक्कत का सामना करना पड़ रहा हो, लेकिन पढ़ाऊंगा मैं आपको बिल्कुल बेस्ट तरीके से, सारी चीज़ों को सीख कर ही आपको सारी अच्छी तरीके से पढ़ाने की कोशिश करूंगा। ओके, तो पहला आपका आ जाता है इसमें संस्कृत भाषा शिक्षण विधि है, दूसरा आता है आपका संस्कृत भाषा शिक्षण सिद्धांत और तीसरा आता है आपका संस्कृत शिक्षण अभिरुचि प्रश्न। ध्यान रखिएगा, अगर आप पेपर टू यानी कि लैंग्वेज टू की तैयारी कर रहे हो, जो कि आपका सिक्स टू एट्थ में पूछी जाती है, तब आपको ये तीसरा टॉपिक पढ़ना है। ये तीसरा टॉपिक जो है संस्कृत शिक्षण अभिरुचि प्रश्न, ये जो पूछा जाता है वो आपके पेपर टू यानी कि सिक्स टू एट्थ की जो बच्चा तैयारी कर रहा है उसके लिए है केवल। अगर आप पेपर वन की तैयारी कर रहे हो, वन टू फिफ्थ की, तो आपको केवल ऊपर के दो टॉपिक पढ़ने होंगे। ओके, तो मैं आपका दोनों का सिलेबस मर्ज करके ही पढ़ा रहा हूँ। सेकंड जो टॉपिक आ जाता है वो आपका आता है संस्कृत भाषा कौशल्य विकास, जिसमें आपका श्रवण, जो भाषण होता है वो, पठन होता है, लेखन होता है, ये चारों के चारों हम इसमें बात करेंगे। नेक्स्ट है आपका संस्कृत शिक्षण अधिगम साधनन्य। कहने का तात्पर्य यहाँ पर यह है कि जो संस्कृत भाषा के शिक्षण होता है उसमें अधिगम संसाधन कौन से कौन से होते हैं उसके बारे में, या फिर उसके समस्त संप्रेषण जो आपके साधन होते हैं उसके बारे में, या फिर उसकी पुस्तक का जो आपके पाठ्य पुस्तक से रिलेटेड जो होते हैं उसके बारे में, या फिर आपका इसी से रिलेटेड जितने भी आपके पॉइंट्स होते हैं वो सारे के सारे हम इस टॉपिक्स में बात करेंगे। ओके, और तीसरा मोस्ट इंपॉर्टेंट आपका चैप्टर आ जाता है वो संस्कृत भाषा शिक्षालय जो मूल्यांकन संबंधित प्रश्न होता है उसके बारे में, यानी कि मूल्यांकन के बारे में पढ़ेंगे और सतत और व्यापक मूल्यांकन के बारे में हम इसके नेक्स्ट टॉपिक में पढ़ेंगे, जैसे कि मौखिक लिखित प्रश्न प्रकार या फिर सतत मूल्यांकन या फिर उपचारात्मक शिक्षणाम, ये सारे के सारे हम नेक्स्ट वाले टॉपिक में पढ़ेंगे। ओके, तो ये है आपका पूरा का पूरा संस्कृत शिक्षा शास्त्र का सिलेबस। तो आज जो हम स्टार्ट करने वाले हैं इसमें से हम आज स्टार्ट करेंगे पहला टॉपिक जो कि आपका संस्कृत भाषा शिक्षण विध है। ओके, तो इसके बारे में आज हम बात करने की कोशिश करेंगे। तो चलिए आज का लेक्चर शुरू करते हैं। तो अपनी डायरी निकालिए या अपना नोटबुक निकालिए और आज की डेट डालिए और अपना टॉपिक लिख लीजिए। क्या है आज का हमारा टॉपिक? तो वो है संस्कृत भाषा शिक्षण विधि है। ओके, तो ये आज का हमारा पहला टॉपिक है। तो आप यहाँ यहाँ पर समझ गए होंगे कि संस्कृत भाषा शिक्षण के अंदर कौन-कौन से आपकी विधियां आती है, उससे रिलेटेड आपके ये क्वेश्चंस, ये पूरा का पूरा सिलेबस, ये पूरा का पूरा चैप्टर रहने वाला है। लेकिन शिक्षण विधियों को पढ़ाने से पहले मैं आपको छोटी सी बेसिक जानकारी दे देता हूँ, क्योंकि हम पढ़ के आ रहे हैं संस्कृत भाषा। तो सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि भाषा क्या होता है, शिक्षण क्या होता है, शिक्षण विधियां क्या होती है और शिक्षण के पीछे उद्देश्य क्या होता है, वो क्या होता है। उसके बाद हम शिक्षण विधियों के बारे में बात करेंगे। ओके, तो पहला सबसे पहले तो ये पता होना चाहिए आपको भाषा क्या होता है। तो सरल शाब्दिक आज तक हमने बचपन से जो पढ़ा है वो यही पढ़ा है कि भाषा जो है वो शब्द किस चीज़ से आया है, संस्कृत के भाष्य धातु से बना है। ध्यान रखिएगा, भाषा शब्द जो है वो संस्कृत के भाष्य धातु से बना है, जिसका अर्थ क्या होता है, बोलना या फिर कहना जो होता है उसका मतलब होता है। अर्थात जिसे हम बोल जा बोला जाए उसी को हम क्या कह सकते हैं, भाषा कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल, जिस चीज़ से मैं आपका वार्तालाप कर रहा हूँ, यानी कि जो मैं बोल रहा हूँ, ये क्या है, आपकी भाषा है ये। लेकिन ध्यान रखिएगा, जो व्यक्ति बोल रहा है वो आप बोल नहीं सकते, उसको एक अच्छी रूप से परिभाषित करने की बात करी जाए तो भाषा मुख से निकलने वाले सार्थक शब्द, ध्यान रखिएगा ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है, सार्थक शब्द एवं वाक्य का ऐसा समूह है जिसके द्वारा हम अपने विचारों को, भावों का आदान प्रदान करते हैं। कहने का तात्पर्य आपका यहाँ पर यही है कि सार्थक शब्द एवं वाक्यों का ऐसा समूह जो होता है जिसके द्वारा हम अपने भावों को, अपने विचारों को आदान प्रदान करते हैं, वो भाषा कहलाती है। ओके, फॉर एग्जाम्पल के रूप में जो मैं आपका अभी भाषा का इस्तेमाल कर रहा हूं वो कैसा एक सार्थक शब्दों का एवं वाक्यों का समूह के रूप में इस्तेमाल कर रहा हूं। जैसे कि आपका एक कुत्ता होता है, कुत्ता भी बोल बोल रहा होता है, भाषा का उपयोग कर रहा होता है, लेकिन वो सार्थक एवं वाक्य का समूह नहीं होता है। ओके, इसलिए कहा जाता है भाषा आपका एक वो है जो सार्थक शब्द एवं वाक्य का समूह है। ओके, तो ध्यान रखिएगा इस बात को। उसी के अनुसार स्वीट्स के अनुसार जो स्वीट थे एक मनोवैज्ञानिक थे, आपके एक अध्ययनकर्ता थे, इन्होंने क्या कहा था, ध्वन्यात्मक शब्द द्वारा विचारों को प्रकट करना ही भाषा है। यानी कि ध्वनि के द्वारा जो शब्दों के द्वारा विचारों को प्रकट किया जाता है उन्हीं को ही क्या कहा जाता है, भाषा कहा जाता है। अगर आपसे पूछा जाए कि ये परिभाषा यानी कि ध्वनात्मक शब्द द्वारा विचारों का प्रकट करना ही भाषा है, किसके द्वारा कहा गया था, तो ध्यान रखिएगा ये किसके द्वारा कहा गया था, स्वीट के द्वारा कहा गया था। ओके, चलिए अब बात कर लेते हैं ये जो भाषा शिक्षण है उसके पीछे मोटिव क्या है, उसके पीछे उद्देश्य क्या है। तो दो ही चीज़ है, एक आपका ग्रहण करना और दूसरा अभिव्यक्त करना। इन दो के अलावा भाषा के अंदर आप कुछ कर ही नहीं सकते हो, कुछ भी कर सकते हो। इसके अलावा आप सोच के देखियो, देखो कि मैं आपको बोल रहा हूँ और आप उस चीज़ को क्या कर रहे हो, सुन रहे हो। ओके, तो आप क्या कर रहे हो, ग्रहण कर रहे हो और मैं क्या कर रहा हूँ, अभिव्यक्त कर रहा हूँ। तो इसके अलावा भाषा के अंदर कुछ हो सकता है नहीं। तो भाषा शिक्षण के पीछे उद्देश्य क्या होता है, ग्रहण और अभिव्यक्त करने की कुशलता को और अच्छे से निपुण बनाना। ये दो ही आपके मोटिव होते हैं भाषा के अंतर्गत। अगर आपसे पूछा जाए तो ध्यान रखिएगा। ओके, नेक्स्ट है आपका संस्कृत भाषा शिक्षण के उद्देश्य क्या है। भाषा तो हमने पढ़ लिया, लेकिन संस्कृत भाषा शिक्षण के उद्देश्य क्या है। भाषा के उद्देश्य अलग होते हैं, लेकिन संस्कृत भाषा के शिक्षण के उद्देश्य क्या है वो अलग है। क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ध्यान रखिएगा। पहला पॉइंट आपका आता है भारतीय संस्कृत का ज्ञान करके एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में स्थानांतरण करना ही क्या है आपका मोटिव है संस्कृत भाषा शिक्षण का। क्यों? क्योंकि आप सभी को पता है भाषा देश यानी कि संस्कृत जो है वो भारत की एक प्राचीन क्या है, एक भाषा है। जो शुरू में हम किसका इस्तेमाल करते थे ज़्यादातर, वो संस्कृत भाषा का ही इस्तेमाल करते थे। लेकिन दिन प्रतिदिन ये जो संस्कृत भाषा है वो हमारी पीढ़ी से क्या हो रही है, गायब होती जा रही है। इसलिए भारतीय संस्कृत जो है उसको एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में पहुंचाना, स्थानांतरण करना, जिससे क्या हो सके जो हमारी संस्कृत जो प्राचीनतम भाषा है भारत की वो क्या हो सके, बचाई जा सके। क्योंकि आप सभी को पता है हम संस्कृत से धीरे धीरे कहाँ ट्रांसफर हो गए, हिंदी में, और हिंदी से हम धीरे धीरे कहाँ ट्रांसफर हो रहे हैं, इंग्लिश में। इसलिए भारतीय संस्कृति यानी कि जो आपका संस्कृत है उसका आपका क्या करना है, एक पीढ़ी को अगर हमने सिखा दिया है तो उसका ये दायित्व है कि वो अपनी आने वाली पीढ़ी को सम, उस चीज़ को सिखाए और सिखाकर उसको जगा कर रखें, यानी कि उसको जीवित रखें। ओके, नेक्स्ट है आपका राष्ट्र के एक प्रति। ध्यान रखिएगा, आप सभी को पता है संस्कृत क्या है, हमारी संस्कृति का धरोहर है, यानी कि उसको सजोगतर रखता है। आप सभी ने कभी ना कभी किसी ना किसी तरीके से पढ़ा होगा, संस्कृति हमारी संस्कृति को क्या करता है, सजो कर रखता है, उसका क्या है, धरोहर है। इसलिए राष्ट्र के प्रति जो हमारे इच्छुक होते हैं, हमारी संस्कृति होती है, उसको एक तरीके से बांध कर रखती है। और संस्कृत के प्रति समादार व भावनात्मक एकता का विकास करना। अब ये समादार कई बच्चे समझ नहीं पा रहे होंगे, इसका कहने का मतलब यही है कि संस्कृत के जो समस्त ज्ञान होता है, जिसके द्वारा आपकी भावनात्मक इच्छा, जो भावनात्मक रूप को आप दूसरों के सामने प्रकट कर सकते हो, क्योंकि संस्कृत भाषा क्या है, एक ऐसी भाषा है जिसमें अपने भावनात्मक रूप का सबसे ज़्यादा उपयोग किया जाता है, जिसमें क्या कर सकते हैं हम, एकता का विकास करने में हम बच्चों की या उससे रिलेटेड बच्चों के साथ हम वार्तालाप कर सकते हैं। ओके, नेक्स्ट है विद्यार्थियों को संस्कृत भाषा का सामान्य ज्ञान प्रदान करना, यानी कि इतना बच्चों को समझाना कि उस चीज़ को समझ सके, बोल सके और आगे वार्तालाप कर सके। इसलिए बच्चों को हम क्या करेंगे, सामान्य ज्ञान का प्रदान करना। जैसे कि आप सभी को पता है नाइन्थ तक मैंडेटरी होती है संस्कृत पढ़ना, उसके बाद आपके पास चॉइस आ जाती है, इसलिए हमें क्या करना है, सामान्य ज्ञान देना है बच्चों को। नेक्स्ट है कि संस्कृत बोध पूर्वक, ध्यान रखिएगा संस्कृत क्या है, बोध पूर्वक सुनने, बोलने, पढ़ने और लिखने की क्षमता का विकास करना, यानी कि जो सामान्य ज्ञान होता है वो इसी के अंतर्गत आता है कि कम से कम व्यक्ति जो होता है उस चीज़ को सुनकर समझ सके, बोल सके, पढ़ सके, वह लिख सके। इतना संस्कृत का बोधपूर्व ज्ञान हमें बच्चों को ज़रूर प्रदान कर देना चाहिए। और साथ ही साथ में कि संस्कृत भाषा में साहित्य के प्रति अभिरुचि उत्पन्न करना, क्योंकि आप जितना भी किसी चीज़ को ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ोगे, किसी चीज़ को ज़्यादा से ज़्यादा समझोगे, तभी तो हम उस चीज़ को आगे की ओर ले चलेंगे। जैसे कि किसी बच्चे की इंग्लिश ख़राब है या हिंदी ख़राब होती है, वो वार्तालाप सही नहीं कर पाता है, बोल नहीं पाता है, पढ़ नहीं पाता, तो उसी चीज़ की हम ज़्यादा से ज़्यादा अभ्यास करवाते हैं। और किसी चीज़ में अच्छी से अच्छी चीज़ को उत्पन्न करना होता है तो उसमें क्या करना होता है, बच्चे का वो अभिरुचि उत्पन्न करनी होती है। तो उसी प्रकार से हम क्या कर रहे हैं, बच्चे के प्रति साहित्य के प्रति अभिरुचि उत्पन्न कर रही है, ताकि वो ज़्यादा से ज़्यादा संस्कृत के साथ कोरिलेट करके उस चीज़ को सीख सके। ओके, तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट थे आपके संस्कृत भाषा शिक्षण के पीछे मोटिव क्या है, उद्देश्य क्या है। ओके, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे, ध्यान रखिएगा। अब बात कर लेते हैं यानी कि शिक्षण, जो संस्कृत भाषा शिक्षण होती है, शिक्षण आखिर होता क्या है। तो मैंने आपको जब हिंदी पढ़ा रहा था तब भी बताया था, इंग्लिश पढ़ा रहा था तब भी बताया था कि कक्षा में पाठ्यक्रम को लेकर शिक्षक और छात्र के बीच होने वाली सुव्यवस्थित अंतर्क्रिया शिक्षण कहलाती है। ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट, पूरा का पूरा मैंने अच्छे से ये आपका बनाने की कोशिश करी है, काफ़ी चीज़ों का संग्रह करा है एक साथ इकट्ठा करने की। ओके, तो शिक्षण आपका वो होता है जो कक्षा में पाठ्यक्रम को लेकर शिक्षण और छात्र के बीच होने वाली सुव्यवस्थित, ध्यान रखिएगा, सुव्यवस्थित अंतर्क्रिया शिक्षण कहलाती है। कहने का तात्पर्य आपका ये है, जैसे कि मैं अभी आपकी क्लास ले रहा हूँ तो ये क्या है हमारे लिए, कक्षा है। तो इसके अंदर जो मैं आपको ये पढ़ा रहा हूँ ये आपका क्या है, एक तरीके से शिक्षक के रूप में आपके सामने मैं प्रस्तुत कर रहा हूँ और छात्र के रूप में आप ग्रहण कर रहे हो। तो हम दोनों के बीच में जो व्यवस्था चल रही है, हम दोनों के बीच में जब आपका कोई डाउट होता है तो आप मुझसे पूछ सकते हो, या फिर आपको कुछ और जानकारी चाहिए होती है तो आप मुझसे पूछ सकते हो, या मुझे कोई ये देखना हो कि बच्चों ने कितना समझा तो मैं आपसे पूछ सकता हूँ। तो वो क्या चल रहा है, पूरा का पूरा एक सुव्यवस्थित अंतर्क्रिया चल रही होती है और उसी को ही क्या कहा जाता है, टीचिंग कहा जाता है, शिक्षण कहा जाता है। ओके, ये नहीं कि केवल मैं ही बोलता रहूं, ये नहीं कि आपने बस सुन लिया एक कान से और दूसरे कान से निकाल दिया, हो गया, यही हमारी टीचिंग नहीं, ये टीचिंग नहीं होती है। ओके, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान रखिएगा। सुव्यवस्थित अंतरक्रिया ही क्या कहलाती है, शिक्षण कहलाती है। और साथ ही साथ में शिक्षण विधियां, अब ये शिक्षण विधियां क्या होती हैं, तो ध्यान रखिएगा शिक्षण कार्य को सुव्यवस्थित तरीके से प्रस्तुत करना ही शिक्षण विधि कहलाती है। कहने का तात्पर्य आपका यहाँ पर यह है कि एक क्लास को किस तरीके से अच्छे से अच्छे रूप से शिक्षा ग्रहण करने में एक शिक्षक मदद कर सकता है, उस शिक्षा को और अच्छा बनाने के लिए हम किस चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं, वो शिक्षण विधियों का इस्तेमाल करते हैं। ओके, तो सुव्यवस्थित तरीके से प्रस्तुत करने के लिए जिस चीज़ों का हम उपयोग करते हैं वो हमारी क्या कहलाती है, शिक्षण विधियां कहलाती है। कई बार आप बच्चों से प्रश्न पूछकर बार बार देखते हो तो क्या कहलाता है, बीच बीच में आप प्रश्न कर रहे हो तो प्रश्नोत्तर विधि के द्वारा आप बच्चों को सिखाने की कोशिश कर रहे हो, या फिर बीच बीच में आप कभी उनको खेल के माध्यम से सिखा रहे हो तो खेल विधि हो गया। तो जो भी तरीके से आप इस्तेमाल कर रहे हो शिक्षण को सुव्यवस्थित तरीके से समझाने में, अच्छे से अच्छे समझाने में, तो वो क्या कहलाता है आपका, शिक्षण विधियां कहलाती हैं। ओके, तो यहाँ से क्वेश्चन, यहाँ से आज का अपना पूरा का पूरा टॉपिक शुरू होता है, शिक्षण विधियां। जैसे कि मैंने आपको हाईलाइट करके बता दिया कि संस्कृत शिक्षण विधेय कितने प्रकार के होते हैं, तो ये तीन प्रकार में मैंने आपके लिए बांट रखे हैं। पहला परंपरागत प्राचीन तरीका, जिसे आप मौलिक विधि भी बोल सकते हो। तो ध्यान रखिएगा परंपरागत तरीके या प्राचीन तरीके आप सभी को देखने सुनने से पता चल गया होगा, वो तरीके जो आपके पुराने ज़माने में इस्तेमाल किए जाते थे, जिससे आप सारी की सारी चीज़ें क्या कराई जाती थी, कंठस्थ कराई जाती थी, रटवाई जाती थी। फिर आया आपका नवीन यानी कि आधुनिक तरीका, जिसमें आपके बच्चे के ऊपर ये तो ध्यान रखा जाता था कि बच्चे को देखकर हमें शिक्षा न देना है, लेकिन तब भी बच्चे के ऊपर सारी की सारी चीज़ें हमारी जो होती हैं वो बच्चे के अनुसार हम नहीं कर पाते। हमने यहाँ पर सोच तो लिया था लेकिन पूर्ण रूप से अप्लाई नहीं कर पाए। और फिर आया आपका नवीनतम उपागम, यानी कि आप बोल सकते हो कि बच्चे के अनुसार, यानी कि चाइल्ड सेंटर्ड, जिसे आप क्या बोल सकते हो, शिक्षक केंद्रित ना करके छात्र केंद्रित। ओके, तो यहाँ पर सारी की सारी चीजें किस चीज के ऊपर बल दिया जाता था कि छात्र किस प्रकार से सीख सके, हम उसी प्रकार से हम बच्चों को सिखा सके। तो वो आपके सारे के सारे नवीनतम उपागम, यानी कि आजकल हम जिस चीजों का उपयोग कर रहे हैं, जिन विधियों का उपयोग कर रहे हैं, वो किसमें आता है, या तो नवीन या फिर आधुनिक विधि में, या फिर नवीनतम उपागम में। तो नवीन और आधुनिक में कौन सी होती है और नवीनतम उपागम में कौन सी होती है, या परंपरागत प्राचीन में कौन सी होती है, ये सारी की सारी शिक्षण विधियां इसी के अंदर टॉपिक के अंदर आती है। ओके, तो यहां से आता आपका पूरा इंपॉर्टेंट टॉपिक आज शुरू होता है। लेकिन यहां तक मैं आपको आज करवाऊंगा, इसके बाद हम बात करेंगे नेक्स्ट टॉपिक में। ओके, यानी कि आज बस आपको यही बताना था कि संस्कृत शिक्षण विधि के आपके जो बेसिक्स रूल्स होते हैं उसके पीछे उद्देश्य क्या है, मोटिव क्या है वो, और आपका सिलेबस क्या है वो, और आपके संस्कृत जो आपके शिक्षण विधियाँ होती हैं वो कितने प्रकार की होती हैं। तो मैंने आपको बता दिया कितने प्रकार की होती हैं, तीन प्रकार में इनको बांटा गया है और इन्हीं तीनों को हम अलग-अलग टॉपिक में करके बात करेंगे। क्यों? क्योंकि अगर आप इनको मिला दो तो लगभग लगभग आपके 35 से 40 शिक्षण विधियां निकल के आती हैं। टेंशन मत लो, बिल्कुल छोटे-छोटे से हैं, सिंपल वे में समझाऊंगा आपको। सारी की सारी चीज़ें बस आपको ध्यान से सुननी होगी, आपको सारा का सारा आपको वहां पर ध्यान में रह जाएगा। रटने की बात नहीं है, टेंशन लेने की बात नहीं है कि 30-40 पढ़ने पड़ेंगे सर, टेंशन मत लो, सारी चीज़ें छोटे-छोटे से अच्छे तरीके से आपको समझा दूंगा, या कभी ना कभी आपने किसी ना किसी तरीके से आपने कभी ना कोई ना कोई शिक्षण विधियां जरूर पढ़ी होंगी, तो सारी की सारी चीज़ें ध्यान में रह जाएगी, उस चीज़ को टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। ओके, तो ये था आज आपका पूरा शिक्षण विधि का जो पहला टॉपिक होता है बेसिक्स, आज मैंने आपका स्टार्ट कर दिया। काफ़ी बच्चे परेशान थे संस्कृत को लेकर, तो वो भी आज हमारी स्टार्ट हो चुकी है। अब मुझे नीचे ज़रूर लिखकर बताइएगा कमेंट बॉक्स में कि आज की आपकी क्लास पहली कैसी रही। ओके, अब इसी प्रकार से कंटिन्यू आगे रखना है या नहीं रखना है वो भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। और पहले मैंने आपको बोल दिया था थोड़ा सा पढ़ने में प्रोनाउंसिएशन में थोड़ा गलती हो जाए तो वो माफ़ कर दीजिएगा, क्योंकि संस्कृत मुझे अच्छे तरीके से नहीं आती, ये हलंत वगैरह ये इनको प्रोनाउंस करने में थोड़ी सी दिक्कत आ जाती है। ओके, तो जैसे कि संस्कृत शिक्षण विधि होना चाहिए था लेकिन ये विधि है, तो उस चीज़ को थोड़ा सा आप मैनेज करके रखिएगा, लेकिन सारी चीज़ें आपको अच्छे तरीके से समझाने की कोशिश ज़रूर करूँगा। ओके, तो ये थी दोस्तों आज की हमारी क्लास में पहली वीडियो। और जैसे कि मैं आपको बोलता हूं, अगर क्लास अच्छी लगी हो तो नीचे जाके वीडियो को लाइक करना ज़रूर कीजिएगा और साथ ही साथ में अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा, ताकि आने वाली क्लास जो हमारी है वो आपको हमें और ज़्यादा से ज़्यादा मोटिवेट कर सकें और मैं आपके लिए और अच्छी से अच्छी इंपॉर्टेंट क्लास लाता रहूँ। ओके, और साथ ही साथ में मैंने आपको कई बार बोलता हूं, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और साथ ही साथ में नोटिफिकेशन बेल को जरूर दबा लीजिएगा, ताकि आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। या साथ ही साथ में आप टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर सकते हो, जहां कर पर आपको मैं क्लासेस की अपडेट भी दे देता हूं और नोटिफिकेशन यूट्यूब से नहीं मिलता है तो वहां से आप ले सकते हो, जिसका लिंक मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। ओके, तो ये थी दोस्तों आज हमारी पहली क्लास। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, आपसे फिर मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।